हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आइए आज हम आपके पाठ में दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्मों को प्रतिस्थापना विधि से कैसे हल करते हैं सीखेंगे। हम ये जानते हैं कि एक रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि तीन हैं, प्रतिस्थापना विधि, विलोपन विधि और व्रज गुणन विधि। उसमें आज हम सीखेंगे प्रतिस्थापना विधि। हम एक चर का मान दूसरे चर के पद में व्यक्त करके रैखिक समीकरण युग्म को हल करने के लिए प्रतिस्थापित करते हैं, इसलिए इस विधि को प्रतिस्थापना विधि कहते हैं। इसको सीखने के लिए आइए हम एक प्रश्न हल करते हैं और अलग-अलग चरणों को समझते हैं। प्रतिस्थापना विधि द्वारा निम्न रैखिक समीकरण युग्म को हल कीजिए। प्रश्न है सात एक्स माइनस पंद्रह वाई बराबर दो, पहला समीकरण, दूसरा x प्लस दो वाई बराबर तीन, ये दूसरा समीकरण। पहले चरण में हम क्या करते हैं, हम किसी एक समीकरण को लेते हैं और किसी एक चर को दूसरे पदों में लिखते हैं। आइए समीकरण दो जो है x प्लस दो वाई बराबर तीन को लें और इसे हम क्या लिख पाएंगे, x बराबर तीन माइनस दो वाई। इसको हम समीकरण तीन ले लेते हैं और अगली चरण में x का ये मान समीकरण एक में प्रतिस्थापित कीजिए। हम पाते हैं सात गुना तीन माइनस दो वाई माइनस पंद्रह बराबर है दो के। अब इसको हम हल करके देखिए, सात तीय इक्कीस और सात दूनी चौदह, माइनस चौदह वाई माइनस पंद्रह वाई बराबर है दो के, जिसको हम हल करके लिख पाएंगे माइनस उनतीस वाई बराबर दो माइनस इक्कीस। इक्कीस उधर जाएगा इसलिए साइन बदल जाएगा और हमारे पास प्राप्त होगा माइनस उनतीस वाई बराबर माइनस उन्नीस। अब माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा और उनतीस वाई बराबर उन्नीस आ गया और तो y का मान आ गया उन्नीस बटा उनतीस। अब हम अगले चरण में y का ये मान समीकरण तीन में प्रतिस्थापित करने पर हम पाते हैं x बराबर तीन माइनस दो गुना उन्नीस बटा उनतीस, जिसको हम दो को उनतीस से गुना करेंगे अड़तीस बटा उनतीस। अब इसको हम सरल कर लेते हैं, तीन माइनस अड़तीस बटा उनतीस। उनतीस को तीन से गुना करने पर हम पाते हैं कि हमें सतासी माइनस अड़तीस बटा उनतीस, जिसको हम हल करेंगे और देखेंगे कि हमें मिलेगा उनचास बटा उनतीस। अतः हल है x का मान उनचास बटा उनतीस और y का मान है उन्नीस बटा उनतीस। सत्यापन देखिए, x को अगर हम उनचास बटा उनतीस और y बराबर उन्नीस बटा उनतीस को प्रतिस्थापित करने पर आप जांच कर सकते हैं कि दोनों समीकरण एक और दो संतुष्ट हो जाते हैं। आइए अब आपकी प्रश्नावली तीन दशमलव तीन हल करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न रैखिक युग्म को प्रतिस्थापना विधि से हल कीजिए। X plus Y बराबर चौदह और x minus Y बराबर चार, ये दो हमें हमारे पास समीकरण हैं। समीकरण एक से हम y का मान लिख लेते हैं चौदह माइनस एक्स, इसको हम तीसरा समीकरण मान लेते हैं। समीकरण दो में y का मान रखने पर हमें क्या प्राप्त होगा, x minus Y के मान पे हमने रख दिया चौदह माइनस एक्स बराबर चार। अब अगर हम ब्रैकेट खोलते हैं तो हमें क्या मिलेगा, x minus चौदह प्लस एक्स बराबर चार, क्योंकि माइनस माइनस हो गया प्लस, और x और x को हम जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा दो एक्स बराबर चार प्लस चौदह, जो दो एक्स बराबर हो गया अठारह या x बराबर हो गया नौ के। X का मान समीकरण तीन में रखने पर हम पाते हैं कि y का मान हो जाएगा चौदह माइनस नौ, जो पाँच के बराबर है। इस तरह हम देखते हैं कि हमें x का मान नौ और y का मान पाँच है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, s माइनस टी बराबर तीन, पहला समीकरण, s बटा तीन प्लस टी बटा दो बराबर छः, ये दूसरा समीकरण। समीकरण एक से हम s का मान क्या लिख सकते हैं, तीन प्लस टी, इसको हम तीसरी समीकरण मान लेते हैं। अब समीकरण दो में, समीकरण दो हमारे पास क्या है, s बटा तीन प्लस टी बटा दो बराबर है छः के। अब हमें s को लिखना है तीन प्लस टी, तो तीन प्लस टी बटा तीन प्लस टी बटा दो बराबर है छः के। ठीक है, अब हमने इन दोनों में एलसीएम लिया तीन और दो का, तो वो हो जाएगा छः और ये हमें मिलेगा दो गुना तीन प्लस छः प्लस तीन टी बराबर है छः के।
अब अगर हम ब्रैकेट खोलते हैं बच्चों तो हमें क्या मिलेगा? दो तीन छः प्लस दो टी प्लस तीन टी बटा छः। अब अगर हम तिरछी गुना करते हैं तो हमें क्या मिलेगा? दो टी और तीन टी बन गया पाँच टी प्लस छः बराबर है छः गुना छः छत्तीस। अब पाँच टी बराबर हो जाएगा छत्तीस माइनस छः जो हो गया तीस। तो पाँच टी बराबर हो गया तीस के और टी हमें मिल गया छः। टी का मान समीकरण तीन में रखने पर s बराबर होगा तीन प्लस छः जो हमें देगा s बराबर नौ। अतः s बराबर नौ तथा t बराबर छः है। अगला देखते हैं, तीन एक्स माइनस वाई बराबर है तीन और नौ एक्स माइनस तीन वाई बराबर है नौ। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, ध्यान से देखिए। समीकरण एक से हमें मिला y बराबर तीन एक्स माइनस तीन, इसको हमने समीकरण तीन ले लिया। समीकरण दो में y का मान रखने पर हम क्या पाते हैं, नौ एक्स माइनस तीन गुना तीन एक्स माइनस तीन बराबर है नौ के। इसको हल करने पे देखिए क्या मिला हमें, नौ एक्स माइनस नौ एक्स प्लस नाइन बराबर है नौ। अब आप देखिए नौ एक्स माइनस नौ एक्स कैंसिल हो गया तो हमें क्या मिला, नौ बराबर नौ। ये कैसी स्थिति आ गई? यहाँ हम देखते हैं कि नौ बराबर नौ सत्य है, अतः रैखिक युग्म के अनंत हल होंगे। इस स्थिति में हमारे पास समीकरणों के अनंत हल पाए जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, ज़ीरो दशमलव दो एक्स प्लस ज़ीरो दशमलव तीन वाई बराबर है एक दशमलव तीन और ज़ीरो दशमलव चार एक्स प्लस ज़ीरो दशमलव पाँच वाई बराबर है दो पॉइंट दो दशमलव तीन। आप ध्यान से देखिए बच्चों, अगर हम पहली समीकरण को 10 से गुना कर दें तो हमारा दशमलव गायब हो जाएगा। हम उसको सरल समीकरण लिख पाएंगे दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर है तेरह। उसी प्रकार हमने दूसरी समीकरण को भी सरल कर लिया, 10 से समीकरण को गुणा कर दिया और हमें मिलेगा चार एक्स प्लस पाँच वाई बराबर है तेईस। इन दो समीकरण से अब हमने प्रतिस्थापना विधि से हमने समीकरण एक से तीन वाई को हमने क्या लिखा, तेरह माइनस दो एक्स, तो y कितना हो जाएगा, y हो जाएगा तेरह माइनस दो एक्स बटा तीन। ठीक है, समीकरण दो में, समीकरण दो क्या हमारे पास है, चार एक्स प्लस पाँच वाई, वाई के स्थान पे हमने क्या लिखा, तेरह माइनस दो एक्स बटा तीन बराबर है तेईस। अब इसको हल करते हैं बच्चों, पाँच गुना तेरह कितना हो गया पैंतीस और पाँच गुना दो कितना हो गया दस, तो माइनस दस एक्स, तो चार एक्स प्लस पैंसठ माइनस दस एक्स बटा तीन बराबर है तेईस।
ठीक है, अब हमने चार को तीन से गुना किया तो हमें क्या मिला? बारह एक्स प्लस पैंसठ माइनस दस एक्स बटा तीन बराबर है तेईस। अब देखिए बारह में से दस घटाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? दो एक्स, और ये है हमारे पास पैंसठ, और तेईस को तीन से गुना करेंगे तो हमें मिल जाएगा उनहत्तर। तो दो एक्स बराबर हुआ उनहत्तर माइनस पैंसठ जो है चार के बराबर। इस तरीके से हमने x का मान क्या प्राप्त किया? दो। अब आगे हम देखते हैं y का मान कैसे निकालेंगे। X का मान समीकरण तीन में रखने पर y हमें मिलेगा तेरह माइनस दो गुना दो बटा तीन, ये हो गया तेरह माइनस चार बटा तीन जो हो गया नौ बटा तीन, और इस तरीके से हमें x का मान दो और y का मान तीन प्राप्त हुआ। अगला प्रश्न देखते हैं। ये है वर्गमूल दो एक्स प्लस वर्गमूल तीन वाई बराबर है शून्य और वर्गमूल तीन एक्स माइनस वर्गमूल एट वाई बराबर है शून्य। ये हमारे पास दो समीकरण हैं। समीकरण एक से हम वर्गमूल तीन वाई को कैसे लिख पाएंगे? माइनस वर्गमूल दो एक्स, और y को लिख पाएंगे वर्गमूल दो एक्स बटा वर्गमूल तीन। इसको हम समीकरण तीन मान लेते हैं। समीकरण दो में y का मान रखने पर हमें क्या प्राप्त होगा? वर्गमूल तीन माइनस वर्गमूल आठ गुना माइनस वर्गमूल दो एक्स बटा वर्गमूल तीन बराबर है शून्य। यहाँ ध्यान से देखिए, हम वर्गमूल आठ को कैसे लिख सकते हैं बच्चों? हम इसको लिख सकते हैं दो गुना दो गुना दो, जिसको हम लिख पाएंगे दो वर्गमूल दो। वही हमने किया यहाँ पे, देखिए वर्गमूल तीन एक्स माइनस दो वर्गमूल दो गुना माइनस वर्गमूल दो एक्स बटा वर्गमूल तीन बराबर है शून्य। अब देखिए दो गुना वर्गमूल दो और वर्गमूल दो गुणा करने से मिला दो, दो गुना दो चार हो गया और माइनस माइनस प्लस हो गया, तो हमें मिला यहाँ पर वर्गमूल तीन एक्स माइनस चार एक्स बटा वर्गमूल तीन बराबर है शून्य। अब वर्गमूल तीन को वर्गमूल तीन से गुणा करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? तीन एक्स, यहाँ था प्लस चार एक्स, और वर्गमूल तीन को शून्य से गुणा करने पर हमें क्या मिलेगा? शून्य। तो इस प्रकार हमने देखा सात एक्स बराबर हो गया शून्य के। अब हम जानते हैं सात तो शून्य हो नहीं सकता, इसलिए x बराबर होगा शून्य के और y बराबर होगा माइनस वर्गमूल दो बटा वर्गमूल तीन गुना शून्य। ये देखिए आपने यहाँ पे वर्ग माइनस वर्गमूल दो बटा वर्गमूल तीन गुना x, इसमें हमने x का मान रखा तो हमें y भी शून्य मिला। इस तरीके से हमने देखा x का मान और y का मान दोनों का मान शून्य है। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ है तीन एक्स बटा दो माइनस पाँच वाई बटा तीन बराबर है माइनस दो, ये पहला समीकरण। दूसरा है x बटा तीन प्लस वाई बटा दो बराबर है तेरह बटा छः। इसको आप ध्यान से देखिए, हल करने पर हम लिख पाएंगे नौ एक्स माइनस दस वाई बटा छः बराबर है माइनस दो के, और हमने और हल किया नौ एक्स माइनस दस वाई बराबर होगा माइनस बारह के। इसको हम ले लेंगे पहला समीकरण। इसी प्रकार दूसरा हमारे पास हमने हल कर लिया और हमारे पास समीकरण क्या मिली, दो एक्स प्लस तीन वाई बटा छः बराबर हो गया तेरह बटा छः। इसमें हमने देखा हमारे पास छः कैंसिल हो रहा है और हमारे पास समीकरण एक से हमें क्या मिल पा रहा है, माइनस दस वाई बराबर है माइनस बारह माइनस नौ एक्स। यहाँ बच्चों देखो आपके पास माइनस साइन हर जगह है, अगर हम इसको माइनस वन साइन से माइनस वन से गुणा करते हैं पूरे समीकरण को तो हमारे पास सारे साइन बदल जाएंगे और हमें क्या मिलेगा, दस वाई बराबर बारह प्लस नौ एक्स और y हो जाएगा बारह प्लस नौ एक्स बटा दस। अब इसको हम समीकरण तीन ले लेते हैं और आगे हम x का मान ज्ञात करने के लिए कैसे प्रयोग करते हैं देखिए। हमारे पास है समीकरण दो में y का मान रखने पर दो एक्स प्लस तीन गुना बारह प्लस नौ एक्स बटा दस बराबर है तेरह। इसको हम यहाँ पे हल कर लेते हैं। दो एक्स प्लस बारह प्लस नौ एक्स बटा दस बराबर है तेरह। यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ हमारे पास मिलेगा दो एक्स प्लस बारह तीय छत्तीस और नौ तीय सत्ताईस एक्स बटा दस बराबर है तेरह। यहाँ दस दुना बीस, बीस एक्स प्लस छत्तीस प्लस सत्ताईस एक्स बटा दस हो जाएगा तेरह। अब देखिए बीस एक्स और सत्ताईस एक्स कितना हो गया, सैंतालीस एक्स बराबर है चौरानवे। ये देखिए ये हो गया एक सौ तीस हो जाएगा, दस गुना तेरह हो गया एक सौ तीस, एक सौ तीस में से छत्तीस घटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, चौरानवे। तो x का मान हो जाएगा चौरानवे बटा सैंतालीस, ये हो जाएगा दो। तो x का मान हमें मिला दो। समीकरण तीन में x का मान रखने पर हम देखते हैं y बराबर होगा बारह प्लस नौ दूनी अठारह बटा दस, जो हो जाएगा तीस बटा दस, और इस प्रकार हमें x का मान दो और y का मान तीन प्राप्त होगा। समझ में आया बच्चों? अब अगला प्रश्न देखते हैं।
दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर है ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर है माइनस चौबीस को हल कीजिए और इससे m का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए y बराबर है mx plus तीन। इसमें ध्यान दीजिए, हमें x और y का मान निकालने के बाद हमसे m का मान भी पूछा है। कैसे करेंगे? समीकरण एक से हम लिख पाएंगे तीन वाई बराबर ग्यारह माइनस दो एक्स, उधर ले जाएंगे तो साइन बदल जाएगा, तो y बराबर हो जाएगा ग्यारह माइनस दो एक्स बटा तीन। इसको हम समीकरण तीन ले लेते हैं। समीकरण दो में y का मान रखने पर हम क्या पाते हैं, दो एक्स माइनस चार गुना ग्यारह माइनस दो एक्स बटा तीन जो बराबर है माइनस चौबीस। अब अगर हम चार को ग्यारह से गुना करें तो हमें मिलेगा माइनस चवालीस और चार दूनी आठ, साइन हो गया प्लस का, तो छः एक्स और आठ एक्स कितना हो गया चौदह एक्स, और माइनस बहत्तर में चवालीस जोड़ देंगे तो हमें मिलेगा माइनस अट्ठाईस, तो x का मान हो जाएगा माइनस दो। अब हम x के मान को इसमें डालेंगे और हमें y का मान मिल जाएगा। देखिए y बराबर ग्यारह माइनस दो गुना माइनस दो बटा तीन, तो y बराबर हुआ ग्यारह प्लस चार बटा तीन जो हो गया पंद्रह बटा तीन, जिसको हम हल करेंगे तो हमें y का मान आ जाएगा पाँच। अतः x का मान माइनस दो और y का मान पाँच है। अब हमसे ये भी पूछा है कि हम m का मान बताएं, तो हमें x और y का मान इसमें रखना है। पाँच बराबर होगा m गुना माइनस दो प्लस तीन, जो हो जाएगा पाँच माइनस तीन, देखिए कितना हुआ प्लस दो, तो ये हुआ दो बराबर है माइनस दो एम, या m का मान हो जाएगा, देखिए दो बटा माइनस दो, ये हो जाएगा m। इस प्रकार m का मान कितना हो गया माइनस वन। हमने x का मान निकाला माइनस दो, y का निकाला पाँच और m हो गया माइनस एक। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण युग्म बनाइए और उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। प्रश्न है, दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, उन्हें ज्ञात कीजिए। तो मान लीजिए एक संख्या x है और दूसरी संख्या y है, तो प्रश्न के अनुसार x कितना हुआ, x बराबर हुआ तीन गुना y। ये पहली समीकरण हो गई। संख्याओं का अंतर है 26, इसलिए x minus Y बराबर आया 26। हम देखते हैं कि इसमें समीकरण एक से x का मान रखने पर तीन y माइनस वाई बराबर हुआ छब्बीस, जिसको हम लिख सकते हैं दो वाई बराबर छब्बीस या y हो गया तेरह। समीकरण एक में y का मान रखने पर x बराबर हो जाएगा तीन गुना तेरह, वो हो जाएगा x बराबर उनतालीस। अतः एक संख्या तेरह तथा दूसरी संख्या उनतालीस है। आगे देखते हैं, दो संपूरक कोणों में एक बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, उन्हें ज्ञात कीजिए। मान लीजिए बड़ा कोण x है और छोटा कोण y है, तो प्रश्न के अनुसार x बराबर होगा y प्लस 18 डिग्री। ये पहली समीकरण, दोनों कोण संपूर्ण हैं इसलिए x जमा y हो जाएगा 180 डिग्री। समीकरण एक से x का मान रखने पर y प्लस अठारह प्लस y बराबर हो जाएगा 180, जो हम देखते हैं y प्लस वाई हो गया दो वाई बराबर एक सौ अस्सी माइनस अठारह, एक सौ अस्सी माइनस अठारह बराबर होगा एक सौ बासठ, तो दो वाई बराबर हुआ एक सौ बासठ या y बराबर होगा इक्यासी डिग्री। इससे हम x का मान निकाल लेंगे। समीकरण एक में y का मान रखने पर x बराबर होगा इक्यासी प्लस अठारह डिग्री, जो होगा निन्यानवे डिग्री। अतः एक कोण इक्यासी डिग्री तथा दूसरा कोण निन्यानवे डिग्री है। अगला प्रश्न देखते हैं। एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छह गेंद अड़तीस सौ रुपये में खरीदी। बाद में उसने तीन बल्ले और पांच गेंदें सत्रह सौ पचास रुपये में खरीदी। प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात कीजिए। मान लीजिए एक बल्ले का मूल्य है एक्स रुपया और एक गेंद का मूल्य है वाई रुपया। तो पहली शर्त के अनुसार सात एक्स प्लस छः वाई बराबर होगा अड़तीस सौ रुपये और उसमें से हमने सात एक्स को लिख पाएंगे अड़तीस सौ माइनस छः वाई। एक्स का मान आया अड़तीस सौ माइनस छः वाई बटा सात। इसको हम तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर सत्रह सौ पचास में रखेंगे और तीन गुना अड़तीस सौ माइनस छः वाई बटा सात प्लस पाँच वाई बराबर होगा सत्रह सौ पचास के। अब हमने इसको गुना किया तो हमें क्या मिला, ग्यारह हज़ार चार सौ माइनस छः तीय हो गया माइनस अठारह प्लस पैंतीस वाई, सात पंजा पैंतीस वाई बटा सात, जो बराबर होगा सत्रह सौ पचास के। इस प्रकार हमने देखा पैंतीस वाई माइनस अठारह वाई को हम लिख पाएंगे सत्रह वाई प्लस ग्यारह हज़ार चार सौ बराबर होगा बारह हज़ार दो सौ पचास के। अब सत्रह वाई हम लिख पाएंगे बारह हज़ार दो सौ पचास माइनस ग्यारह हज़ार चार सौ, जो होगा आठ सौ पचास के बराबर। तो y का मान हो जाएगा आठ सौ पचास बटा सत्रह और इस प्रकार y का मान हुआ पचास।
अब देखते हैं हम समीकरण एक में y का मान रखने पर x बराबर होगा अड़तीस सौ माइनस छः गुना पचास बटा सात, तो ये हो गया तीन सौ। तो अड़तीस सौ माइनस तीन सौ हो गया पैंतीस सौ, पैंतीस सौ बटा सात हो गया पाँच सौ रुपये। तो x का मान आया पाँच सौ रुपये और y का मान आया पचास रुपये। अतः एक बल्ले का मूल्य हुआ पाँच सौ रुपये और एक गेंद का मूल्य हुआ पचास रुपये। अगला प्रश्न देखते हैं। यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटा ग्यारह हो जाती है। यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह पाँच बटा छः हो जाती है। वह भिन्न ज्ञात कीजिए। माना अंश x है और हर को हमने ले लिया y, तो हमारी परिमेय संख्या क्या हो गई, x बटा y। पहली शर्त के अनुसार हमने दो जोड़ा है अंश में और दो जोड़ा है हर में, तो x plus दो बटा y plus दो बराबर होगा नौ बटा ग्यारह के। देखिए x जमा दो और y जमा दो बराबर हुआ नौ बटा ग्यारह। यहाँ तिरछी गुना करने से हमें मिलेगा ग्यारह गुना x plus दो, जो हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस बाईस बराबर होगा नौ वाई प्लस अठारह। ठीक है, अब ग्यारह एक्स को हम क्या लिख पाएंगे, ग्यारह एक्स को लिख पाएंगे नौ वाई प्लस अठारह माइनस बाईस, या ग्यारह एक्स बराबर होगा नौ वाई माइनस चार, या x बराबर होगा नौ वाई माइनस चार बटा ग्यारह। इसको हम पहली समीकरण ले लेते हैं। अब दूसरी शर्त के अनुसार हमने तीन जोड़ा था हर में और अंश में, तो x प्लस तीन बटा वाई प्लस तीन बराबर हो गया पाँच बटा छः। इसको भी देख लीजिए, x प्लस तीन बटा वाई प्लस तीन बराबर हुआ पाँच बटा छः। अब हमने तिरछी गुना की तो हमें क्या मिला, छः एक्स प्लस अठारह और पाँच वाई प्लस पंद्रह। छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर हो गया पंद्रह माइनस अठारह, जो हो गया माइनस तीन के बराबर। तो हमारी दूसरी समीकरण हुई छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर माइनस तीन। इसको हम दूसरा समीकरण मान लेते हैं। समीकरण एक से x का मान रखने पर छः गुना नौ वाई माइनस चार बटा ग्यारह माइनस पाँच वाई बराबर होगा माइनस तीन के। चौवन वाई माइनस चौबीस माइनस पचपन वाई बराबर होगा माइनस तैंतीस के, जिससे हमें मिलेगा माइनस नौ बराबर माइनस तैंतीस प्लस चौबीस, जो माइनस वाई बराबर हुआ माइनस नौ के और माइनस साइन दोनों तरफ कट जाएगा और हमें प्राप्त होगा y बराबर नौ। अब हम देखते हैं कि हम x का मान कैसे निकालें। समीकरण एक में y का मान रखने पर x का मान होगा नौ गुना नौ माइनस चार बटा ग्यारह।
जो लिख पाएंगे हम इक्यासी माइनस चार बटा ग्यारह या सतहत्तर बटा ग्यारह, जिसको हल करने पर हम देखते हैं कि x का मान आ गया सात। अतः परिमेय संख्या हमें क्या मिली? X बटा y जो है सात बटा नौ। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुना थी। उनकी वर्तमान आयु क्या है? मान लीजिए जैकब की वर्तमान आयु है x वर्ष और पुत्र की वर्तमान आयु है y वर्ष। पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु कितनी हो जाएगी? X प्लस पाँच वर्ष और पुत्र की आयु भी क्या हो जाएगी? Y प्लस पाँच वर्ष। प्रश्न के अनुसार x प्लस पाँच बराबर होगा तीन गुना y प्लस पाँच, जिसको हमने ब्रैकेट खोल के सरल कर लिया और हमें क्या मिला? X प्लस पाँच बराबर तीन वाई प्लस पंद्रह, जिसको हम लिख पाएंगे x माइनस तीन वाई बराबर दस, या उसमें से हमने x का मान निकाला तो हमें क्या मिला? X बराबर तीन वाई प्लस दस। ये हमारी हो गई पहली समीकरण। अब इसी तरह हम दूसरी शर्त देखते हैं। क्या है? पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु है x माइनस पाँच वर्ष और पुत्र की आयु क्या रही होगी? Y माइनस पाँच वर्ष। प्रश्न के अनुसार x माइनस पाँच बराबर होगा सात गुना y माइनस पाँच, जो हम लिख पाएंगे x माइनस पाँच बराबर सात वाई माइनस पैंतीस, या x माइनस सात वाई कितना होगा? माइनस पैंतीस प्लस पाँच, जिसको हम लिख पाएंगे x माइनस सात वाई बराबर माइनस तीस। अब देखिए कैसे हल करते हैं। समीकरण एक से x का मान रखने पर x माइनस सात वाई बराबर होगा माइनस तीस, और हमने यहाँ पे x का मान रखा कितना? तीन वाई प्लस दस, जो हमने अभी निकाला था। तीन वाई प्लस दस माइनस सात वाई बराबर होगा माइनस तीस के। अब ध्यान से देखिए, तीन वाई माइनस सात वाई कितना आएगा? माइनस चार वाई प्लस दस बराबर है माइनस तीस के। अब देखिए यहाँ पे माइनस चार वाई बराबर हो जाएगा माइनस चालीस के, और माइनस माइनस दोनों तरफ कैंसिल होने से हमें प्लस साइन आ जाएगा। चार वाई बराबर होगा चालीस या y बराबर होगा चालीस बटा चार, जो हमें y का मान दस देगा। समीकरण एक में y का मान रखने पर x बराबर होगा तीन गुना दस प्लस दस, वो हो गया चालीस। अतः जैकब की आयु चालीस वर्ष और पुत्र की आयु दस वर्ष है। ठीक है बच्चों, आइए अब समय है गृह कार्य का। प्रश्न पहला आपके लिए, दो किलो सेब और एक किलो अंगूर का मूल्य किसी दिन एक सौ साठ रुपये था। एक महीने बाद चार किलो सेब और दो किलो अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये हो गया हो जाता है। इस स्थिति का रैखिक समीकरण युग्म बनाइए और उसका हल प्रतिस्थापना विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। अगला प्रश्न, निम्न समीकरण के युग्म को प्रतिस्थापना विधि से हल कीजिए। पहला है x plus Y बराबर पाँच और दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर चार। दूसरा, तीन एक्स माइनस पाँच वाई माइनस चार बराबर शून्य और नौ एक्स बराबर दो वाई प्लस सात। तीसरा है तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस और दो एक्स माइनस दो वाई बराबर दो। तो बच्चों, आज हमने क्या पढ़ा? हमने देखा कि एक रैखिक समीकरण युग्म के हल ज्ञात करने के लिए प्रतिस्थापना विधि पर हमने चर्चा की, जिसमें हमने सीखा कि एक चर का मान दूसरे चर के पद में व्यक्त करके रैखिक समीकरण युग्म को हल करने के लिए प्रतिस्थापित किया जाता है, इसलिए हम इस विधि को प्रतिस्थापना विधि कहते हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको ये प्रतिस्थापना विधि समझ में आई होगी। आप इसका खूब अभ्यास करिए और आप इसको सीख जाएंगे, ये मेरा विश्वास है। धन्यवाद।